Hello everyone, welcome to our canonical classes. तो आज का जो हमारा टॉपिक है that is depression in freezing point. तो चलिए इस टॉपिक को थोड़ा डिटेल में पढ़ते हैं। DEPRESSION IN FREEZING POINT, DEPRESSION नाम से ही पता लग रहा है DEPRESSION हो गया FREEZING POINT में, है ना, DEPRESSION IN FREEZING POINT. तो देखिए भाई, DEPRESSION IN FREEZING POINT क्या बोलता है, वेरी इजी। पहले सबसे पहले तो हमें ये पता लगाना होगा कि what is FREEZING POINT। FREEZING POINT क्या होता है। तो देखो FREEZING POINT एक ऐसा टेम्परेचर होता है, FREEZING POINT is that temperature, is that temperature at which, at FREEZING POINT is that temperature at which, at which vapour pressure, जो आपका वेपर प्रेशर है of liquid state, of liquid state becomes equal to vapor pressure of solid state. ठीक है, तो FREEZING POINT किस टेम्परेचर को आप FREEZING POINT बोलेंगे? FREEZING POINT आप उस टेम्परेचर को बोलेंगे जब आपका लिक्विड स्टेट का जो वेपर प्रेशर है आपके सॉलिड स्टेट के वेपर प्रेशर में के इक्वल हो जाता है। ठीक है, क्योंकि FREEZING में होता क्या है, लिक्विड जो है आपका लिक्विड चेंजेस टू, चेंज हो रहा है आपका liquid changes to solid, liquid solid में चेंज हो रहा है सिंपली। ठीक है, तो इसी वजह से आपका जो लिक्विड जब सॉलिड में चेंज हो रहा है तो जो वेपर प्रेशर होगा लिक्विड का वो आपके सॉलिड के इक्वल हो गया। इसका तभी वो पॉइंट, उस पॉइंट पे जिस पॉइंट पे वो लिक्विड और वेपर दोनों, लिक्विड एंड सॉलिड दोनों इक्वल हो जाएँगे, उनका वेपर प्रेशर इक्वल हो जाएगा, उसी पॉइंट को आप बोल देंगे FREEZING POINT उनका। ठीक है, तो इसको एक ग्राफ से समझते हैं। देखिए ये ग्राफ है, ये लेते हैं हम लोग ग्राफ। ठीक है, ये, ये रिप्रे-, ये एक्सिस रिप्रेजेंट कर रही है आपका टेम्परेचर और ये एक्सिस रिप्रेजेंट कर रही है आपका वेपर प्रेशर। चलिए क्लियर है। अब देखिए टेम्परेचर, अ, जब आपके पास कोई भी सॉलिड है, ठीक है, फॉर एग्जांपल हम कोई सॉलिड लेते हैं, एक प्योर सॉलिड की बात कर रही हूं मैं यहाँ पर, उस प्योर सॉलिड का कुछ ना कुछ अपना वेपर प्रेशर तो होगा, भले ही बहुत कम हो, लिक्विड से बहुत ही ज्यादा कम होगा, बट कुछ ना कुछ अमाउंट तो होगा। ठीक है, तो वेपर प्रेशर तो इंक्रीज होगा एज इंक्रीज इन टेम्परेचर, थोड़ा सा वेपर प्रेशर उसका बढ़ेगा जैसे ही आप टेम्परेचर बढ़ाओगे। ठीक है, तो मैं इसको मार्क कर देती हूँ यहाँ पे, एक किसी और कलर से हम इसको मार्क कर देते हैं कि ये हमारा कौन सा है, सॉलिड। क्या है ये, सॉलिड का सॉलिड, कैसा सॉलिड है, pure solid, pure solid. Okay, ये जो, अ, आपको वेपर प्रेशर दिखाई दिया है ये प्योर सॉलिड का वेपर प्रेशर है, तो इसको आपने मार्क कर दिया प्योर सॉलिड। ठीक है, तो आप देखिए इस पॉइंट पे इसका जो वेपर प्रेशर था इतना कम टेम्परेचर, वेपर प्रे-, टेम्परेचर बढ़ा, वेपर प्रेशर बढ़ा, फिर से टेम्परेचर बढ़ा, वेपर प्रेशर, यहाँ पे मैक्सिमम टेम्परेचर तो मैक्सिमम वेपर प्रेशर। क्लियर हुई ये बात? ठीक है, तो उसी तरह से अब देखिए लिक्विड, अब जब हमने लिक्विड को मैं किसी और कलर से रिप्रेजेंट करती हूँ, जब अब हमारे पास कोई एक लिक्विड है, ठीक है, उस लिक्विड का टेम्परेचर मैंने क्या करना स्टार्ट किया, लिक्विड को हम कूल करना स्टार्ट करेंगे। फॉर एग्जाम्पल वो लिक्विड यहाँ पे प्रेजेंट है, ओके, वो लिक्विड कहाँ प्रेजेंट है, यहाँ पे प्रेजेंट है, और इस लिक्विड ये अभी एक रूम टेम्परेचर पे, जब मैं इसका प्रेशर, जब मैं क्या करूँगी, इसको कूलिंग करना स्टार्ट करेंगे तभी तो वो सॉलिड में चेंज होगा। तो चलिए पहले हम इसकी कूलिंग करते हैं। तो जैसे ही मैंने इसकी कूलिंग स्टार्ट की, मैंने इसकी कूलिंग स्टार्ट की, ये जाके इसको कट कर रहा है इस पॉइंट पे। कूलिंग करते करते एक ऐसा पॉइंट आया जहाँ पर आपका जो प्रेशर था लिक्विड का, vapour pressure of liquid becomes equal to vapour pressure of solid, क्योंकि ये सॉलिड के वेपर प्रेशर वाली लाइन को कट कर गया, ठीक है। तो ये जिस लाइन को कट कर गया, जिस सॉलिड की लाइन को कट कर गया, इसको हम बोलेंगे, क्योंकि यहाँ पे हमारा जो लिक्विड है वो भी आपका, आपने कैसा लिया है, pure liquid, simply pure liquid लिया है, तो इस पॉइंट को हम बोलेंगे टी नॉट एफ। इस पॉइंट को मैं किससे डिनोट कर रही हूँ, इस पॉइंट को मैं डिनोट करूँगी टी नॉट एफ से। मैं यहाँ पे लिख रही हूँ टी नॉट एफ से, ठीक है। नॉट लगा दिया ना मैंने क्योंकि प्योर था, ठीक, क्लियर हुआ। अब हमने क्या किया कि मेरे पास ये था एक सॉल्वेंट था, इसके अंदर मैंने बी सॉल्यूट ऐड कर दिया, ठीक है। ए सॉल्वेंट था, उसमें बी सॉल्यूट ऐड कर दिया। कैसा solute, non volatile, non वोले वोलेटाइल, ठीक है, नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड किया, तो उसकी वजह से जो हमारे पास ये बना SOLUTION, ये क्या बना आपका, ये आपका SOLUTION हो गया। तो अब इस SOLUTION का FREEZING POINT मैंने चेक करना है, ठीक है, इस SOLUTION का FREEZING POINT और इसका FREEZING POINT हमने कंपेयर करना होता है। तो देखिए अब जरा FREEZING POINT में क्या चेंज आया, जब ये SOLUTION मैंने बनाया तो उसके FREEZING POINT में क्या चेंज आया कि उस SOLUTION को, उस SOLUTION को भी मैंने उसके रूम टेम्परेचर से क्या करना स्टार्ट किया, कूल स्टार्ट किया, ठीक है। जैसे ही मैंने उस SOLUTION को भी कूल करना स्टार्ट किया तो उसका जो प्रेशर, वेपर प्रेशर होगा वो डिक्रीज होगा इस पोजीशन पे, ठीक है। मतलब जहाँ पर FREEZING POINT था लिक्विड का, उससे कम FREEZING POINT किसका आ गया आपका SOLUTION का। तो ये वाला जो एरिया है, ये वाला जो एरिया है, ये रिप्रेजेंट कर रहा है क्या, FREEZING POINT ऑफ SOLUTION. मतलब इसको मैं रिप्रेजेंट कर सकती हूँ टीएफ के साथ, this is your TF, क्या है ये, टीएफ, ठीक है। ये आपका टीएफ है, ये आपका टीएफ नॉट है, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ टीएफ नॉट. क्लियर हुआ, ये आपका टीएफ है, ये आपका टीएफ नॉट है। मतलब ये जो सेकंड वाला जो था, ये, ये वाला जो पॉइंट था, ये है किसका, SOLUTION का। किसका है, SOLUTION का। आपके SOLUTION का पॉइंट है जहाँ पर after adding solute, solute add करने के बाद जब आपने उस SOLUTION को कूल किया तो उसका जो FREEZING POINT था वो कहाँ पर जाके सॉलिड के इक्वल हुआ, इस पोजीशन पे जाके इक्वल हुआ, ठीक है। तो वो पोजीशन जो है वो लिक्विड की पोजीशन से तो बहुत कम आई है ना। लिक्विड का देखो वेपर प्रेशर उसका लिक्विड का FREEZING POINT ऊपर है और इसका FREEZING POINT नीचे है। तो इसका मतलब ये जो डिक्रीज आया है, इस डिक्रीज को बोलते हैं हम DEPRESSION IN FREEZING POINT, जिसको हम डेल्टा टी एफ से रिप्रेजेंट करेंगे। किससे रिप्रेजेंट करेंगे? डेल्टा टी एफ से रिप्रेजेंट करेंगे। ठीक है, तो अगर मुझे देखना होगा कि डेल्टा टी एफ मैं कैसे फाइंड आउट करूँगी, तो डेल्टा टी एफ अगर मुझे फाइंड आउट करना है तो मैं क्या करूँ, यहाँ पे T naught F pure solvent में से मैं SOLUTION को माइनस कर दूँ। क्लियर है? तो प्योर सॉल्वेंट का क्योंकि ज्यादा है SOLUTION का कम है, तो प्योर सॉल्वेंट बड़े में से छोटे को माइनस कर दिया, प्योर सॉल्वेंट में से मैंने SOLUTION को माइनस कर दिया। और यहाँ से हमें क्या पता लग रहा है कि टेम्परेचर इंक्रीज करने पर सॉलिड का वेप, सॉरी, टेम्परेचर डिक्रीज करने पर सॉलिड का वेपर प्रेशर डिक्रीज हो रहा है। उसी तरह टेम्परेचर डिक्रीज करने पर लिक्विड का भी वेपर प्रेशर क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। जैसे ही सॉलिड का वेपर प्रेशर डिक्रीज हुआ टेम्परेचर कम करने पर, लिक्विड का भी जब हमने कूलिंग स्टार्ट की तो उसका भी वेपर प्रेशर जो था कट करके गया सॉलिड के वेपर प्रेशर को, जिसको हमने बोल दिया ये उसका FREEZING POINT है, है ना। क्योंकि FREEZING POINT एक्चुअल में होता ही क्या है, FREEZING POINT वही पोजीशन होती है जब आपका जो वेपर प्रेशर है सॉलिड का equal to vapour pressure of liquid. तो ये वो पॉइंट था जहाँ पे vapour pressure of solid equal to vapour pressure of liquid, और ये वो पॉइंट था जहाँ पे vapour pressure of solid becomes equal to vapour pressure of solution. ठीक है, तो जिसकी वजह से जो चेंज आया आपके टोटल SOLUTION में वो क्या हो गया, डेल्टा टी एफ लिया हमने उसको, T F naught minus T F. ठीक है, ये प्योर का था और ये SOLUTION का था। ठीक है, DEPRESSION उतना ही ज्यादा होगा जितने नंबर ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल्स आप ऐड करते जाओगे, क्योंकि ये जो DEPRESSION आया वो आया किसकी वजह से, नंबर ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल्स की वजह से ही तो आया है ना। तो जितने ज्यादा नंबर ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल्स आप ऐड करोगे उतना ही DEPRESSION होगा। तो इसका मतलब डेल्टा टी एफ जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा किसकी, सॉल्यूट की कंसंट्रेशन पे, सॉल्यूट की कंसंट्रेशन पे, है ना, सॉल्यूट की कंसंट्रेशन पे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। बिल्कुल करेक्ट है ये बात, तो बिल्कुल करेगा उसकी सॉल्यूट की, जितना ज्यादा सॉल्यूट ऐड करते जाओगे उतना ही ज्यादा DEPRESSION। और यहाँ पे एक्सपेरिमेंटली हमने फाइंड आउट किया था कि जो DEPRESSION आया, सॉरी जो कंसंट्रेशन है वो क्या है, मोलैलिटी, क्योंकि वो एक टेम्परेचर इंडिपेंडेंट टर्म है। ठीक है, तो हम इसको लिख सकते हैं delta T F is directly proportional to molality. अब यहाँ पे ये, अ, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का साइन हटाने के लिए मुझे एक कॉन्स्टेंट लगाना पड़ेगा, तो मैंने लगा दिया delta T F is equal to K F M. आपके ये नया फॉर्मूला आ गया के एफ एम, जहाँ पे जो ये आपका के एफ है ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, this is cryoscopic constant, cryoscopic constant बोलते हैं इसको। ठीक है, इसको क्या नाम दिया जाता है, क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट। और जो आपका ये स्मॉल एम है ये क्या है, मोलैलिटी, मोलैलिटी। ठीक है, और मुझे पता है मोलैलिटी का फॉर्मूला क्या होता है भाई, क्या होता है मोलैलिटी। मोलैलिटी सिंपल आपकी कैसे रिप्रेजेंट करोगे, मोलैलिटी का फॉर्मूला कैसे लिखते हैं भाई, number of moles of solute पर केजी ऑफ सॉल्वेंट, है ना। तो number of moles of solute को कैसे लिख सकते हैं, W B upon M B, यही होगा, डिवाइडेड बाय, बड़ा वाला डिवाइड यूज करेंगे, ठीक है। पर केजी ऑफ सॉल्वेंट है तो हम क्या लेंगे, वेट ऑफ सॉल्वेंट लेंगे यहाँ पे, W A, W A divided by किससे, थाउजेंड से, क्योंकि हमें केजी में लिखना है इसको, ठीक है। तो इस वाली टर्म को उल्टा करके इधर लेकर आए तो हमारे पास जो फॉर्मूला बनेगा वो क्या बनेगा, एम की वैल्यू क्या आएगी, एम की वैल्यू यहाँ लिख देती हूँ मैं, एम की वैल्यू यहाँ से निकल के क्या आएगी, डब्ल्यू बी इंटू थाउजेंड, ठीक है, डिवाइडेड बाय किससे डिवाइड करेंगे, M B into W A. ये आपके पास एम की वैल्यू आ गई यहाँ से, ठीक है, यहाँ से निकाल के हमने ये निकाल ली। तो अब ये वाली एम की वैल्यू यहाँ पे पुट करिए तो फॉर्मूला क्या बनेगा, delta T F is equal to K F into W B into thousand divided by M B into W A, ठीक है। तो ये आपका फॉर्मूला आ गया किसका, DEPRESSION IN FREEZING POINT, okay, जहाँ पे डेल्टा टी एफ आपका DEPRESSION IN FREEZING POINT है, के एफ मैंने आपको बताया क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट है, डब्ल्यू बी जो होता है वो वेट होता है सॉल्वेंट का, डब्ल्यू बी जो है W B is equal to weight of किसका वेट होगा, सॉल, सॉरी सॉल्यूट का, नॉट सॉल्वेंट का, सॉल्वेंट का डब्ल्यू ए होता है, सॉल्यूट का, ठीक है। और डब्ल्यू ए जो है वो किसका होगा, सॉल्यूट का वेट, सॉल्वेंट का वेट, सॉल्वेंट, क्लियर है। डब्ल्यू ए किसका वेट होगा, सॉल्वेंट का, और एम बी जो होगा वो मॉलिक्यूलर मास ऑफ सॉल्यूट, जो भी आपको गिवन होगा सॉल्यूट का, क्लियर है। तो ये आपका हो गया DEPRESSION IN FREEZING POINT, very very important, जरा ध्यान देना इस पर, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। Okay, write down in your notebooks.